दिली में कॉंग्रेस बोर्किंग कमेची की बाच्छत में अध्यक्षपद को लेकर घमासान पर पूर्व मुख्यमंत्यू जॉक्टर रमन सिंग ने कहा है कि कॉंग्रेस के बुरिष्च नेताओं के सबर का बांध तूद गया है जिन नेताओं ने पांकी के लिए जीवन खपा दिया उन्होंने गांधी परिवास से अलग नेत्व की मांग की हैं यह कॉंग्रेस ने जनों की निराशा को दिखाता है उन्होंने ये भी कहा है कि कॉंग्रेस के भीतर जो हालात है वो दिख रहा है कॉंग्रिस ने जो पराजल छेली है उसकी हाताशवा भी दिख रही है पूरू मुख्यमंत्वी ने ये भी कहा है कि जितनी उम्र राहूल गांधी की है उतरव वरिष्ट नेताओं का अनुभाव है वरिष्ट नेताओं पर आरोप लगाना हाथ से स्पध है जो पचासों वर्ष से एक परिवार गांधी परिवार के हाथ में रहा है जिन्होंने पूरे जीवन खपा दिए कांगरिस ने उन्होंने मान की कि परिवार से अलग कोई नेत्रित होना चाहिए और आमकार करता को और सार देना चाहिए